दोस्तों हम में से बहुत सारे लोग जो है एक्साइटेड हैं 5G mobile को खरीदने के लिए। हम जो है 5G 2019 के अंदर बहुत सारी कंपनियां जो है अपने फोन लॉन्च भी कर देंगी, लेकिन हमें वो 5G phone खरीदने हैं कि नहीं खरीदने हैं, ये प्योरली हमारा डिसीजन है, आपका डिसीजन है कि हमें जो है वो फोन खरीदने हैं कि नहीं खरीदने हैं। लेकिन ये 5G technology है क्या? अब ये 5G phone अगर लॉन्च हो गए तो हम उसको खरीद के क्या करने वाले हैं, क्या चेंजेस आने वाला उन फोन के अंदर। तो चलिए मैं आपको बताता हूं आज के इस वीडियो में जो है कि बहुत ही आसान भाषा में आपको मैं बताने वाला हूं कि 5G है क्या। दोस्तों अगर 5G की बात करें तो 5G technology क्या है, हम थोड़ा सा अगर पीछे जाएं 3G, तो 3G क्या था? 3G हमें जो है, अगर हम 2G की बात करें, 3G की बात करें, 4G की बात करें, तो यहां पे हमारे पास क्या चेंजेस आए? हमारे पास चेंजेस आए स्पीड के अंदर। तो डेफिनेटली आज जहां पर भी आपको, अगर जितने लोग भी 4G use कर रहे हैं तो आपको जो भी स्पीड मिल रही है आज की डेट में उसको 100 से मल्टीप्लाई कर लो, ये स्पीड आपको मिलने वाली है 5G technology के अंदर। यानी कि अगर 2 घंटे की मूवी HD जो है, अगर आप आज 4G के अंदर 4G network में 6 से 10 मिनट के अंदर अंदर आप डाउनलोड कर लेते हो, तो वही मूवी आपकी 5G technology के अंदर जो है मात्र 2 से 3 या कुछ सेकंड्स के अंदर मैं बोलूंगा आपकी डाउनलोड हो जाएगी, not even 1 minute. तो यहां पे आप देख सकते हैं कि यहां पे हम Gbps की बात करने जा रहे हैं, तो यानी कि 5G technology Gbps की बात होगी। 3G technology थी तो हम जो है kbps की बात करते थे, 2G technology थी तो बहुत ही पीछे थे। अब 4G आया तो हम Mbps की बात कर रहे हैं, राइट। अब यहां पे 5G आने के बाद हम Gbps की बात करेंगे। तो ये हो गया बात इंटरनेट की स्पीड का, जो सबसे बड़ा चेंजेस हमें देखने को मिलने वाला है। अब यहां पे इसकी 5G जो स्पीड है, इसकी रिक्वायरमेंट क्यों है, क्यों ये technology 5G जो है इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आप लोगों ने भी नाम सुना है, मैंने भी सुना है, सेल्फ ड्राइविंग व्हीकल्स और इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये वर्ड जो है आपने भी सुने, मैंने भी सुने। इन चीजों को ऑपरेट करने के लिए स्पीड की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या है कि बहुत सारे ऐसे हमारे घर के जो इक्विपमेंट्स होंगे वो भी जो है इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएंगे, तो हम कहीं से भी रिमोटली उसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं वॉशिंग मशीन के अंदर मैंने कपड़े डाल के रख दिए हैं, अब मैं चाहता हूं कि यार ठीक है अब मैं टीवी देखता हूं और जो है वॉशिंग मशीन जो है अपने आप ही काम कर देगी। तो मैं यहाँ पे बैठ गया अपने जगह पे और मैंने टीवी को बोला, कमांड दे दी, भाई टीवी चालू हो जा, तो वो टीवी चालू हो गया, मेरे मोबाइल से ऑपरेट कर रहा हूं। अब मैंने वॉशिंग मशीन को काम करना है तो मैंने वॉशिंग मशीन को कमांड दे दी यहीं से कि चालू हो जा, लेकिन वो मशीन चालू नहीं हुई। क्यों नहीं चालू हुई? क्योंकि वो यहां से वहां तक सिग्नल पहुंचने में जो ट्रांसमिट होने में जो कमांड टाइम ले रही है 4G के अंदर, तो वहीं पे अगर 5G technology होगी तो ये इंस्टेंट हो जाएगा। सेल्फ ड्राइविंग कार की बात करें, अगर 4G के अंदर लॉन्च कर दी गई तो यहाँ पे हमें भी मालूम है, आज भी हमारे अगर YouTube की वीडियो भी देखते हैं तो वहां पर भी बफर जो है हमें देखने को मिलता है। तो वैसा अगर सेल्फ ड्राइविंग व्हीकल्स के साथ हुआ कि वो, क्योंकि वो पूरा मैप के डायरेक्शन से चलने वाली है, अगर वहां पे डिले हुआ तो यहां से मोड़ काटना था और जाके सिग्नल गाड़ी को थोड़ा आगे मिला, वो सीधी निकल गई, वहां से जैसे उसको सिग्नल मिला उसने जाके दीवार में घुसा दिया। तो ये चीजें हो सकती हैं 4G technology के अंदर। वहीं पे इन चीजों को एक्यूरेट चलाने के लिए 5G यानी कि स्पीड की एक्यूरेसी की बहुत ही अहमियत है, that is 5G technology. अब बात करते हैं ये 5G technology अगर फोन आ जाते हैं हमारे पास तो हम उसका यूज करेंगे कैसे। अब यहां पे मैं बताता हूं कि अगर 3G या 4G की बात करें तो यहां पे जो सिग्नल जो टावर से जो हमारे सर्विस प्रोवाइडर है वो जो सिग्नल प्रोवाइड करते हैं हमारे सेलफोन तक, वो जो वेवलेंथ आती है यानी कि वो जो सिग्नल ट्रेवल करके आते हैं, तो वहां पे जो सिग्नल की वेव्स हैं वो इस तरह से काफी लंबे दूर दूर तक यानी कि डिस्टेंस में जो है ट्रेवल करती हैं। लेकिन 5G के अंदर क्योंकि इतनी ज्यादा स्पीड प्रोवाइड करनी है तो वहां पे शॉर्ट वेव्स के जरिए ही जो है हमारे इंटरनेट जो सिग्नल्स हैं जो हमारे मोबाइल तक पहुंचाए जा सकते हैं। तो अब अगर 3G से 4G implement करने में किसी भी ऑपरेटर को ज्यादा परेशानी इसलिए नहीं हुई क्योंकि दोनों का वेवलेंथ जो है वो जो ट्रेवल जो सिग्नल का है वो इक्वल है। तो यहां पे इक्वल जो काम कर रहे हैं तो वहां पे उन्होंने कुछ इक्विपमेंट को अपडेट कर दिया जिसकी वजह से 4G जो है एनेबल हो गए और चालू हो गया। लेकिन 5G में ऐसा नहीं है। 5G के अंदर क्या है, क्योंकि शॉर्ट वेव्स यहां पे प्रोवाइड करनी है तो यहां पे इक्विपमेंट भी दूसरे लगेंगे जो कि हायर डेंसिटी के होंगे, तभी जो है वो शॉर्ट वेव्स जो है क्रिएट कर पाएंगे। और यहां पे अब मैं बता दूं कि अगर 3G और 4G के जो टावर हैं वो करीब 20 से 25 किलोमीटर तक जो है आराम से सिग्नल को सर्विस प्रोवाइड करा सकते हैं। लेकिन 5G के अंदर ये जो सिग्नल्स रहेंगे ये इतनी दूर तक ट्रेवल नहीं करेंगे, ये बहुत ही कम डिस्टेंस तक जो है ट्रेवल कर पाएंगे, और जिसकी वजह से इनको जो है बार बार बहुत सारी जगह पे नए नए इक्विपमेंट लगाने पड़ेंगे और ताकि जो है सिग्नल जो है सब जगह पे पहुंच पाए। अब अगर एग्जांपल के लिए मैं बोलूं कि अगर मैंने एक्सेस पॉइंट यहां पे लगा दिया तो ये एक्सेस पॉइंट जो है ये 300 मीटर ही वहां पे सिग्नल प्रोवाइड करेगा। उसके बाद मुझे वापस 5G का सिग्नल अगर चाहिए तो मुझे 300 मीटर के बाद वापस से एक और इक्विपमेंट लगाना पड़ेगा, तब जाके मुझे मेरे घर के अंदर सिग्नल मिलेंगे। That is 5G technology. तो हर सर्विस प्रोवाइडर को 5G implement करने के लिए पैसे की जरूरत है और टाइम की जरूरत है। तो डेफिनेटली अगर हम 2019 या 20 की बात करें तो डेफिनेटली 2020 के एंड तक हो सकता है हमें कुछ जगहों पर 5G देखने को मिल सकता है। लेकिन उससे पहले अगर बात करें 5G की तो डेफिनेटली यार ये बहुत ही मुश्किल काम है। यहाँ पे बहुत सारी चेंजेस, यानी कि 100% जो चेंज इंफ्रा में होने वाला है और ऐसा करना बहुत ही एक बड़ा टास्क है जो कि इतनी आसानी से पॉसिबल है नहीं। तो 2019 के अंदर आप खुद अब अंदाजा लगा लो कि वाकई आपको 5G technology का मोबाइल खरीदना है, खरीदो, लेकिन उसका करोगे क्या, आपको चलाना उसके अंदर 4G ही पड़ेगा जब तक 5G का नेटवर्क अवेलेबल नहीं होगा। अगर आप ये सोचते हो कि यार 5G का मोबाइल खरीद लें और जो है हमें 4G के अंदर ही 5G का फील आएगा या स्पीड मिलेगी, तो ये चीज पॉसिबल नहीं है, क्योंकि 5G technology की शॉर्ट वेव जो है अगर नहीं है, सर्विस प्रोवाइडर ने 5G enable ही नहीं किया, तो आपके पास 5G के जो फोन होने के बावजूद भी जो है आपको कोई भी उसका फायदा नहीं होने वाला। सो दोस्तों ये है 5G technology. I hope कि आपको 5G technology क्या है और किस तरह से ये हमें यूज करने मिलेगी और कब यूज करने मिलेगी, आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं। सो I hope कि दोस्तों ये 5G technology क्या है और किस तरह से ये काम करेगी ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका फिर भी कोई क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। मैं हूं manjit singh दोस्तों और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Tech Guru Manjit. और यहां वीडियो एंड करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप नए हैं, क्योंकि अभी जो चैनल है बहुत ही फास्ट लोग इसको सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत ही फास्ट ये चैनल अभी ग्रो कर रहा है, तो अगर आप वाकई नए हैं तो आप जो है नीचे रेड कलर का बटन, हाँ जी वही नीचे वाला जो रेड कलर का लिखा है ना सब्सक्राइब, उस बटन को दबा दें। हाँ, उसके साथ में एक घंटी, जैसे आप उसको दबाओगे ना एक घंटी भी दिखाई देगी, उसको भी क्या करना है, बजाना है, ताकि आपको जो है आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल पाए। सो आज के इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। अगला वीडियो आने तक सेफ रहें, अलर्ट रहें and be always good to others.